नवस्कार लो जी अब आगया एसी पहन कर चलने का जमाना हाँ आप एर कंडिशनर पहन करके बाजार में घूम सकते हैं आपके लिए खुशखबरी है अब ना तो आपको गर्मी सताएगी और ना ही ठंड ही वही भारी भरकम जैकेट पहन करके करने बाजार में घूमने के क्या जरُणरत जब ऐसी पहन कर चलने का जमाना आ गया और यह सब कुछ संबव किया है त्रक हैं सो नी कंपनी ने अब आप एयर कंडिशनर पहन कर चल सकते हैं सिर्फ गर्मी में ही नहीं, थंडी में ही, आपको थंड नहीं लगेगी, आपको गर्मी भी नहीं लगेगी मसीन का नाम है रे अन पॉकेट रे अन पॉकेट यह इसलिए कि आप इस मसीन को अपने पॉकेट में रख करके चल सकते हैं और सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि आपको इस एयर कंडिशनर का दाम भी बहुत ज़्यादा चुकाना नहीं पड़ेगा हाँ आप आठ हजार रुपिया खर्च करके इंडियन इंडियन आठ हजार रुपिया खर्च करके एक मसीन और एक इनर वेर खरीद सकते हैं जबकि 12,000 रुपिया खर्च करके एक मसीन और पांच इनर वेर खरीद सकते हैं और आराम से गर्मियों के दिनों में बाजार में घुम सकते हैं बिना पसीना बहाए और सर्दियों में पूरा बॉस बन करके घुम सकते हैं यह मसीन चिलचिलाती धूब से आपको आराम देगी और मज़े की बात है स्मार्टफोन तो ले के आप घुमते ही है न ओहां मसीन आपके स्मार्टफोन से ही नियंत्रित होगी घुorbाण्याल आज है यह कंडिशनर जो आप पाहनेंगे न अधा यह आपके स्मार्टफोन से ही नियंत्रित होगी उसमें लगा है बहुत ही पावरफुल बैटरी पावरफुल बैटरी जो लीथियम आयन का है और वो दो घंटा आप चार्ज कीजिए पॉकेट में रख लिजिए इनर वेर पानिये और कहीं भी आराम से बिना गर्मी के बिना ठंड के यह जैकेट इनर वेर यह मशीन तीन साइज में अभी उपलब्द है एस साइज में एम साइज में और एल साइज में एक्सेल वाले डबल एक्सेल वाले सौरी भाई आपके साइज का नहीं है और कंपनी का दावा है कि यह मशीन बड़ा ही यूजर फ्रेंडली है और इसे स्मार्ट फोन के ब्लू टूथ से कनेक्ट किया जा सकता है डरिये मत डरिये मत अरे बाई एर कंडिशनर है तो यह पुराने एर कंडिशनर जो हमारे कमरे में होता है न उसके तरह भारी भरकम नहीं है कि आपको लटका कर घूमना पड़ेगा बहुत ही हलका है बहुत ही हलका साइज का है खरीदेंगे इस सीजन में क्या शमा कीजिए इस सीजन में आप नहीं खरीद सकते हैं क्योंकि यह जैकेट अभी सिर्फ जापानियों के लिए ही उपलब्ध है और बाद में भारत वालों को उपलब्ध होगा आप अगर मूड बना रहे हैं तो थोड़ा दिन और सबर कीजिए और इस टेक्नलोजी का बड़े मजे से आनन्द लेजिए रोने दीजिए परियावरण बादियों को एसी जहर उगलता है परियावरण प्रदूशन होता है बिमारियां फैलती है पसुपक्षी नस्ट होते हैं पेंड पौधे प्रभावित होते हैं उससे आपको क्या लेना देना आपको गर्मी से निजात चाहिए ठंड से निजात चाहिए सो मिल गई निजात अब भरे बाजार में खुले आम आप गर्मी फैलाते रही पहले तो आप अपने घर के आज़ पास ही गर्मी फैलाते थे थे ना अब खुले बाजार में कहीं भी आप गर्मी फैला सकते हैं भला हो उस पसेंजर का बस में आप ट्रेबल कर रहे हैं और आपके बगल में वो विचारा कोई पसेंजर बैठा होगा ना पता नहीं उसका क्या होगा आपको तो बड़ा मज़ा आएगा ज्यादा परिशान मत हो ये ज्यादा परिशान मत हो ये थोड़े दीन में ये आपको मौका मिलने वाला है नमस्कार आज के लिए इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना अपने मित्रों को ये खुसकबरी दे देना तथा चैनल पर अ आपका सुझाओ है तो जरूर लिख देना धन्यबाद नमस्कार